हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस सुनू कार्ड में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज हम बात करेंगे nios Deled को गजट के लिए बड़ी नोटिफिकेशन क्या है। हम आपको बता दें, जैसा कि थंबनेल में लगा है, NCTE ने nios Deled को गैजेट को लेकर महत्वपूर्ण जवाब दिए हैं। हम आपको बता दें कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न किए गए थे NCTE से, NCTE ने उसका जवाब दिया है। उस जवाब में चलिए पूरा डिटेल में देखते हैं कि क्या जवाब है और क्या nios Deled के विद्यार्थियों के लिए इसमें कुछ फ़ायदे की बात की गई है नहीं की। पहले आप देख सकते हैं अपडेट देखिए बाईस एक दो हज़ार चौबीस का सेट द रजिस्टर, आप देख सकते हैं ये आरटीआई नंबर भी है और इन्होंने प्रिंट द आरटीआई एप्लीकेशन, उसको कुछ क्वेश्चन के जवाब मांगे थे और उसको पाँच से छः क्वेश्चन के जवाब थे जिसको उन्होंने NCTE ने दिया है और किस आधार पर दिया है, क्या इन्होंने जैसे आरटीआई एक्ट के आधार पर उन्होंने जवाब मांगा गया, तो उन्होंने जवाब के बारे में क्या दे, आप देख सकते हैं पूरा डेट है बाईस एक दो हज़ार चौबीस को, बाईस एक दो हज़ार चौबीस पे इस पर एक्शन लिया गया है, नोडल ऑफिसर के डेट सकते हैं, टेलीफोन नंबर, उसके बाद आप सारी चीज़ देख सकते हैं। प्रिंट आरटीआई एप्लीकेशन, जब आरटीआई एप्लीकेशन को प्रिंट किया जाता है तो कुछ सवाल के जवाब NCTE, NCTE देता है। क्या क्या सवाल थे, इन सवालों के ऊपर भी बात करेंगे, बाकी ये बात करेंगे कि इनसे पूछा क्या गया, तो NCTE ने किस क्या बिल्कुल सही जवाब दिया या घुमा फिरा के इधर उधर की बात करके उन्होंने टाल दिया। देखिए आपको जैसे पहले भी पता हो कि कई आरटीआई डा, डा, डाली गई थी, आरटीआई के बाद NCTE ने जवाब दिया था, लेकिन अब कुछ ऐसे मुद्दे पर उन्होंने जवाब दिया, देख सकते हैं to public information officer NCTE New Delhi, subject भी देख सकते हैं nios Deled को लेके है, diploma under RT act 2005। कुछ सवाल हैं जो कि हिंदी में हम बात करते हैं। देखिए दो वर्षीय nios Deled कार्यक्रम, पहला आप देख सकते हैं पहला पॉइंट, दो वर्षीय nios Deled कार्यक्रम NCTE द्वारा 18 महीने की समयावधि में पूरा किया गया और 18 महीने में 6 महीने की इंटर्नशिप भी शामिल की गई। इसके इससे साफ है कि समयावधि 6 महीने की छूट दी गई। NCTE द्वारा किस किस प्रावधान या शक्तियों का नियमों को प्रयोग करके यह छः महीने की छूट दी जाती है, संबंधित दस्तावेज उपलब्ध कराएं। किससे पूछा गया? NCTE से। अगर आपने ये छः महीने की छूट दी थी कोर्स कराते समय तो आपने किस आधार पर किया था, इसके बारे में एप्लीकेशन दे। दूसरा सवाल दे था NCTE, NCTE अधिसूचना दिनांक 12 नवंबर 2014 की छूट में स्पष्ट किया गया कि लेवल 3 शिक्षकों की कक्षा 1 से 8 में नियुक्त की न्यूनतम योग्यता संबंधी नियमों को के तहत कोई छूट नहीं दी जाएगी। NCTE ने किस नियम के प्रावधान के तहत nios Deled के कार्यक्रम को छः महीने की समाधि को छूट दी, क्योंकि पहले भी कहा गया था इनको छूट नहीं दी जाएगी, नियमावली किस आधार पर छूट दी। तीसरा क्वेश्चन क्या है, देखिए NCTE के इंग्लिश में है, उसको हम हिंदी में बताते हैं कि मतलब दो सवाल हो गए। तीसरा सवाल क्या पूछा गया है, मान्यता आदेश आ, आदेश के NCTE ने nios Deled मान्यता के 2017 दिनांक 22 नौ 2017 के मान्यता आदेश के 18245 ने NCTE के मानव आदेश के प्रति प्रबंधन सरकार को पहले से भेज दी गई थी।
Of India press dispatch number ये मतलब वही किया है जो गजट प्रकाशन के लिए भेजा गया था। उससे पूछा गया है कि अगर NCTE ने दिल्ली ने आरटीआई में के जरिए ये जो जवाब दिया था, क्या जवाब सही है कि हम उन्हें गजट प्रकाशन के लिए भेज दिया था? तो इसके संबंध में प्रकाशन विभाग ने सिविल सिविल लाइन्स में आरटीआई के तहत जानकारी प्राप्त की गई। उन्होंने हमें निश्चित जानकारी दी और सभी संबंधित विभाग के अधिसूचना प्राप्त राजपत्र में खंड थर्ड भाग तीन और खंड चार में प्रकाशित नहीं की गई है, क्योंकि संबंधित विभाग ने इस दिशा निर्देश को पालन नहीं किया। तो ये मतलब इन्होंने प्रश्न किया था कि ये चीज़ें दिशा निर्देश को पालन नहीं की, इसलिए हमने इसको प्रिंट नहीं किया। चलिए दूसरी चीज़ देख सकते हैं, यही आपको इंग्लिश में है। चौथा क्वेश्चन था NCTE के जो गैजेट प्रकाशन को लेकर। पांचवा क्वेश्चन NIOS Deled को दो साल को किस आधार पर आप बता रहे हैं? तो पांच क्वेश्चन को सवाल पूछे गए थे NCTE. उसके बाद ये आपका पूरा सूचना है कि किस तरह आपने कोर्स किया, there is internship, the personal contact करके किस तरह प्रोग्राम किया, स्कूल बेस्ड एक्टिविटी थी वो वर्क साफ किया, फिर प्रैक्टिकल कैसे किया, सजेशन कितना था, डिफरेंस, सारी चीज़ें इसमें आपको दी गई थी और सारे सवाल पूछे गए थे। एक एक करके हम आपको जवाब बताएंगे कि देखिए दूसरा चीज़ ये है, आप देख सकते हैं कि यदि NCTE ने दिशा निर्देशों को पालन किया तो राजपत्र पर प्रकाशन भुगतान क्यों नहीं किया गया। दूसरी है संबंधित प्रमाण पत्र के में रसीद प्रदान करें, अगर इसकी चीज़ है तो इसका रसीद भी दे, देनी चाहिए। दूसरा चीज़ है वही कि प्रश्न सामग्री, देखो जो विद्यार्थी दो साल के, आप सिर्फ इनसे पूछा गया कि किस अधिनियम के आधार पर, किस नियम के आधार पर आपने अठारह महीने में कंप्लीट करवा दिया, क्योंकि छः महीने का इंटर्नशिप कराया तो आपने किस आधार पर उनको अठारह महीने, क्योंकि दो साल का था तो आप दो साल का अगर कोर्स करा रहे हैं तो अठारह छः महीने की छूट किस आधार पर दी, पहला सवाल था। दूसरा सवाल ये कह रहा है कि जो ये छूट दी गई उसमें आरटीआई में उसमें कहा गया था कि भारत सरकार अधिनियम में एक से लेकर आठ तक कोई छूट नहीं दी जाएगी, तो आपने छूट दिया, तो इसमें गलत, इसमें आप देख सकते हैं साफ साफ NCTE से ये सारे सवाल किए गए। अब NCTE इसका क्या जवाब देता है इसको हम आपको बताएंगे कि NCTE ने क्या जवाब दिया। देखिए कुछ सवाल के जवाब तो NCTE ने दिया, लेकिन कुछ सवालों के जवाब NCTE ने बिल्कुल गोलमाल कर दिया। कहते हैं ना भाई NCTE इसमें कुछ नहीं की और उनसे जवाब मांगा गया तो गोल में उसमें साफ साफ कहा गया। दुखे देख सकते हैं सारी चीज़ें हैं कि जो जैसा किया गया आरटीआई मांगी, आरटीआई के एक्ट की बात की, मतलब इस आधार पर हमने ये चीज़ किया। उन्होंने कहा कि भारत सरकार में ये प्रकाशन है कि भारत सरकार इसमें चाहे समय समय पर संशोधन कर सकती, तो हमने उसने आज उस आधार पर इसमें संशोधन करके हमने इंटर्नशिप ऑलरेडी चार छः महीने बच्चों को विद्यार्थी कोर्स कर रहे थे, उस आधार पर हमने क्या किया। देखो थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा, लेकिन वही चीज़ है ये वीडियो के माध्यम से कहने का मतलब ये आपको हम बता दे रहना चाहते हैं कि आरटीआई एक्ट जो आरटीआई मांगी गई NCTE से जवाब मांगा था, गैजेट क्यों नहीं प्रकाशित हुआ और आपने अठारह महीने का कोर्स क्यों कराया, उसके बाद ये छः महीने मतलब कि अब आपने इसका जवाब क्यों नहीं दिया, तो ये सारे चीज़ NCTE ने एक जवाब साफ साफ देखिए लिख सकता है। देखिए ये है भारत संघ जवाब उसका। देखिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे धारा उनतीस के तहत उनतीस में केंद्र सरकार द्वारा निर्देश, पहला परिषद इस अधिनियम के तहत अपने कार्यों को कर्तव्यों को निर्वहन कर सकता है और समय समय पर बदलाव कर सकता है। बाकी दो सवाल को उसने जवाब दिया, बाकी उसने कोई दो तीन सवाल को कोई जवाब नहीं दिया। कहने का मतलब NCTE खुद फंस गया है कि हमने किस आधार पर कराया।
तो ये अब ये चीज़ तो देखिए, अब ये सारे हमारे लिए पुख्ता सबूत है। पुख्ता सबूत इसलिए है कि हम SUPREME COURT में इस बात को रखेंगे कि सर हमने इन देखिए इनसे पूछा फिर भी इनका जवाब नहीं दिखे, तो कहने का मतलब गलती इनकी है। तो ये सारी यही खबर थी। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। शिक्षक भर्ती पल पल के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथी, नमस्कार। और दूसरी चीज़ है, ये गजट प्रकाशन अब सब के लिए बहुत अहम मुद्दा है और कहीं ना कहीं ये कराया जाएगा। चलिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथी, नमस्कार।